हाई गाईज, Welcome back to my channel, मैं हु सुगा मौवार, मेरे चानल पर फिर से एक बर आपका स्वागज़ है, तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा एक ब्रिंक लेक्ट लेक्ट जिसके तुरू जिनका भी वेट इस्टे कर गया है या नहीं जा रहा है उनका, या फिर स समर्स नहीं आया, कुरी तरह से विंटर नहीं है, जो 20 का सीजन है उसके लिए बिल्कुल पर्फेक्ट ब्रिंक है और यकीन मानिए कि जिनका भी बेट जैसे कि कुछ लोगों का 58 प्या के स्टे कर गया है, कुछ लोगों का 60 प्या के स्टे कर गया है तो वज़न इसे बहुत जरूर और जैसा भी रिवीव हो इसका में साथ शेयर जरूर करिएगा, तो टाइम को बेस नहीं करते हैं और चले चलते हैं वीडियो की तरह हो फर्स्ट अफॉल आपको इसमें 1.5 जमच अजवाइन लेनी है और 5-6 आपको दालजीनी स्टेक्स लेनी है और 1 इंच आपको कच्ची हल्दी का टुकड़ा लेना है और 2 लीटर वाटर आपको चाहिए और इस वाटर में इन सारे चीज़ों को डालके आपको 15-20 मिनट तक इसे ऐसे ही लो फ्रेम पे बॉयल होने देना है जिसे की सारा इस्ट्रेक्ट इस वाटर में आ जाए और ये वाटर आपके टमी एरिया का जो नीचे का जो अब्डॉमिनल फैट होता है उसे बहुत तेज से मेल्ट करेगा और इस वाटर का आपको स्ट्रेड नहीं करना इसे ऐसा ही छोड़ देना है जिसे की धीरे-धीरे सारे इस्ट्रेक्ट इस वाटर में आते रहे और अगर आप जो वाटर लेते हैं अगर उसमें अज्वाइन आ रही है तो आप प्री हो के पीजे बिल्कुल आपको प्रॉब्लम नहीं होगी उसे पीने में तो यह वाटर मेरा रेडी हो रहा है तो यह मैंने गया स्पेसे चड़ाया हुआ है अब दीरे दीरे इस पे बबल्स पी आने लगे हैं और यह देखे मेरा वाटर रेडी हो गया है मैं इसे ऐसे गरम गरम अपने ग्लास में ले लूँगी और जैसे हम चाय हम पीते हैं हमें बिल्कुल वैसे ही इसे पीना है और इसके रिजर्ट बहुत ही अच्छे हैं इसके आपको अराम से दस दिन में विजिबल होने लगेंगे तो यह मेरा वाटर रेडी है नाइट के लिए आपको एसे नाइट में भी लेना है और बॉर्निंग में भी लेना है और जैसा भी मैंने आपको पहले भी बोला हुए इसका रिव्यू भी में इसा शेयर कर जरूर है और मतलब डियाबेटिक पेशेंट वालों के साथ ऐसा होता है ना कि वह नहीं कोई बिर्निंग यह ना ले ले लेकिन वह इसे पूरी तरह से ले सकते हैं प्री होगे क्योंकि इसमें दाल चीनी है तो उनके सुगर डैबल को वह कर देगा तो मिलते को बहुत ही ज़ले एक